हेलो वीजियोज वेलकुम तो माई यूट्यूब चैनल ब्लीविन थेड़पी आइम नीहा एंड तुड़े डिस्क्रिप्सिंग अबाउट अवाउट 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 लाज के वीडियो बर हमने फ्लेक्शन और एक्सेंशन की अवाउटी का प्र स्दिधार प्रशंक ति अवाउटी करना थे ज सब्सक्राइब को न और बढ़ाऊट ऑफिसुन ही स्टहाप्न को त्या यहां पर फृसीन करने है Cage आप कर दो इसका e सबस्क्षर खूँ आपका पता है को भी कॉटिक्शन नहीं होगा पालपेट करने के पाद मुछ भी फी नहीं होगा मेंस मुझल स है बहुत बहुत जादा बीक है बहुत जादा बीक है वहां कोई भी टोन नहीं है कोई भी काटिक्शन नहीं और ग्रेट बंड में क्या होते हैं इसकि हमारी से के लिए हमारी glutus medus muscles responsible है तो उसे आप पुल्पिट करेंगे तो इससे पहले आपको पता होना चाहिए कि कौन से किस moments के लिए होती है जब आपको पता होगा तभी तो आप पुल्पिट कर पाएंगे उसे एडिया पे तो हमने यह वी वीडियो अल्रीड बना रखा है कि मसल्स के लिए responsible होते हैं तो वह आप देख सकते हैं तो जब मसल्स हमारी बहुत ज़र्द बीक है तो पिशन किस पोजि सब्सक्राइब को सब्सक्राइब का वकुर्ण में ऊज़र्ण पर प्रॉडव कर देख सब्सक्राइब को करना है लेक को एग को होट करके साइड में काउच की साइड में लिए कि दना अब्डक्ट कराना है तो आपको पैक्सिब ली कराना है पिशन्कों पर वहाँ पर याद रखना है कि कोई भी आपको डिस्टेंस नहीं देना है क्या रहाएगा किस से बोलना है कि अपनी लैक को काउच से बाहर लेके जाओ तो वहां इसलिए आपको तूरा सा असिप करना भी पड़ेगा पेशन को होल्ड करने की ओके सब्डेट 0-1 होने के बात आफ ग्रेट 2 परफॉर्म कराएगे की रीट पेशन की में डीजेए की बैटिकोबतुर। क्या करेगा जो लैक को खोल्ड करेगा डिस्टली होल्ड करेगा क्यूंकि जब भी पेशिंट अपने हिप ज्वाइन को अबड़क्ट करता है तो जैसे यह काउच हो गया यहां से पेशिंट अबड़क्ट करेगा लिम को बाहर के वह लेके जाएगा तो जो हमाई कि और उसे पेशिंट को लाने में हेल्प करेगा वहां पर कोई भी रजिस्टेंस नहीं देना है इस प्रॉसेस में प्रॉसीडर होता है उसमें बस यहीं है कि पेशिंट अड़क्ट करके रखेगा लिम को इस टाइप से और इसके बात पेशिंट बाहर की और लेकर आएगा अ तो हम राइट एंड लेफ्ट लेफ्ट तो भी यूज कर सकते हैं यहां पर अड़क्ट अटल लोवर मुश्लिम और कांट अपर मुश्लिम इंस्ट्रक्शन के देने हैं पेशिंट को ब्रिंग यॉर लैंग आउट साइड दा काउच काउच से बाहर आपको लिखे जाना है लैंग को मिस पेशिंट चे बोलना है बैड से बाहर लिके जाना है पेशिंट की लंगविज में ही इंस्ट्रक्शन देने हैं अब नेक्श्च वह समझते हैं गेट 3, 4, 5 गेट 3 जो होती है हम फुल देंज मोशन में परफॉर्म कराते हैं पेशिंट को होल्ड करने को बोलत चल ही क्या होगा गेट 3, 4, 5 जो पेशिंट बोजिशन रहे कि हमें साइडलाइप्छन रहे कि जिसमी लेंप आप टेस्ट कर रहे हो वो अपर पोष्ट होगा और तो लोवर रैपोगा वो फ्लेक्स मा रहे गा स्लेटिली फ्लेक्स रहेगा वह भी स्टेबल टेप्य पेशि कर सकता है या पालवस को स्टेबलाइज भी कर सकता है पैशिक अबड़ाइब दा हिप नी आपको बोला है कि अपने लिम को उपर की और लेके जाओ तो इस तरह क्या होता है कि जा हम यह प्रोसेडर कराते तो पैशिंट कभी-कभी ट्रिक मुमेंट्स का लेता है तो क्या करता है अपने हिप ख्ञिड का लेता हैें व्लेक्श कर लेता नी को होगर में भी यहाँ नहीं आने कि इन्स्ट्रक्शन क्या देने हैं पीशिंग को लग के शिकशिंग करհहे हैं यह उपर के लिकर जाना है फुश्टय के लिए होड रखना हैं एंद नन नाग को पुस पूश करना है और लिंप को लिके जाना है तो यह आपको इंस्ट्रक्षन देला है जिससे कि पेशंट समझेगा कि हां करा ना क्या एक्षल मैं आप अब नेक्च आम समझने है हिप आदक्षिन टी टेस्टिंग कैसे करेंगे वो समझते हैं मुमेंट्स कराएं उससे पहले आपको अदक्शन कराने वाली मसल्स पता होने चाहिए मिस अदक्टार मसल्स वहां पी कोई भी जॉइंट का मुमेंट्स नहीं होता है ग्रेट बन में अल्ली मसल्स करती है महत्यक्र नहीं क्या रहेगी पेशन कि मसल्स बहुत जब बीग यहां तो में 팔श पोजिन कोषिए ने मैं अन्प मुमेंट्स करlàने में पेशन को करेंगा कि पैशेट मुमेंट्स नहीं कर पारा मसल्स बीख होने की वज़े से वहां पर वह सपूर्ट देखा प्रॉसेजर क्या रहेगा पैशेट को बोलना है अडेक्टर हिप कैसे करेंगा एक हम लिम जो है मारा नॉबह उससे हम तुरह सा दूर रखेंगे फिर पैशेट को बाहर से अंदर की ओर लिम को लेके आना है तो वह आप पैसे ली ही कराएंगे इस्ट्रक्शन क्या देना ब्रिंग यॉर लैग इन लैग को अंदर की ओर लेके जाओ ओके तो ग्रेट टू जैसा कि आप सब लोग सांते हैं एक ग्रेट टू एक ग्राफ्टी अलिमिनेट पो कर रहा है मिस थाई लेविल की लेविल में खड़ा होगा एंड वन हैंड से पाल्पेट करेगा हमारी एडिक्टर मसल्स को अदर हैंड बिल होल्ड लिम मिस अंडर दा अंकल प्रिवेंट फ्रिक्शन जैसर कि हमने आपको अप्डिक्शन मोमेंट से बताया तो यह खास से हम 50 को ऐडिक्शन को और ऑ जो करेंगे अब किया होता है तो उसके वाच सिठ चाउच से थोड़ा सा फ्रिक्शन होगा के भील आल फ्रिक्शन होगा भी नहीं देना है प्रोसीडर क्या रहेगा प्रिशन अड़क्ट करेगा हीप और इंस्डॉक्शन क्या देने हैं ब्रिंग यॉर लैक तो अपने दूसरे लैक तक आपको लैक को इन करना है अंदर के ओल लेके जाना है यह इंस्डॉक्शन देना तो आप समब्स क्या हूं नेक्स्ट आप समझतें गेट 3, गेट 4 और गेट 5 तो गेट 3 हमारे हमेशा प्रफोंग फॉल रेंज और मोशन होगा यह फोल्ड करना है बट कोई भी रेजिस्टन्स नहीं देना है गेट 4 प्रफोंग तो मॉड्रे रेजिस्टन्स देना है और सहां उस्थियर पेशेंट होल्ड करेगा अगेंस है जैसी आप रेजिस्टन्स देर है वो फेशेंट होल्ड कर पा रहा है तो मींच वह उसकी व्लाप हो बट पीछेंट क्या रहीगा शिर्ण क्या रहेगी हैं कि आपको मसल्स्टर अब थोड़ी सी मसल्स क्या वर्वाइवल हो गए हूं तो आप सुपाइन लेंग पूशिन करा क्यों तो आप साई लेंग कुष्छीन करा सकते हो जैस कि लिम्प को अड़र करना 지금까지 किल आ इस सपोर्ट देना है जिसलेंग तक लेगिन को अपर निरा दीजिए असनलीकी पीड में शात नोब हैki म०ल क्याthis कराने के बार आपको वहां पर होल्ड कर लेना है एक ट्रैलिंग दो लेक बिद फोर आम जो थेरपिस्ट आपनी फोर आम से उसके लिम्प को सपोर्ट देगा उसके बाद पेशिंट का जो लोबर्मोस्ट लिम्प था जो की हमाई सपोर्टेड है टेबल से इस आइलेंग पु कि आपने लिम्प को बोलेंगे कि आपने लिम्प को ऊपर क्यों लेके आऊ इस वाई लिम्प से आपको मिलाना है यह इंस्ट्रक्शन देने है तो वहाँ पे आपको थोड़ा से रेजिस्टेंस देना है और जो टेस्टिंग प्रोसीडर यहीं रहेगा कि पेशिंट अड़क्ट दा है अंतल लोबर मुश्ट लिम्प कॉंटेक्ट दा अपर मुश्ट लोबर मुश्ट लिम्प भी है वो बैटियर सपोर्ट में है वो अड़क्ट करेगा और अपर मुश्ट लिम्प है वहांकी मुसल्स कॉंटिक करेंगे इंस्ट्रक्शन क्या देना है पेशिंट को क्या बोलना है आपको पेशिंट से लाग और बोटम लैग अप टूप उसे आप खोके लाना ऊपर क्यों लेकर आना है यह आपको इंस्ट्रक्शन देना है तो आप समझ को होंगे हिप अडिक्शन और हिप अब्डक्शन की अधम्टी कैसे कराते हैं तो वीडियो आपके लिए हाल पूल रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइट करें चलको सब्स